मूवी का स्टार्ट एक लड़की से होता है, जिसे फार्म में ब्यूटीफुल सी चीज़ें नज़र आती हैं, पर उसके भाई को ऐसा कुछ नज़र नहीं आता, जिस पर वो उसका मज़ाक बनाता है। तभी उन बच्चों की ग्रैनी वहाँ आती हैं। बच्चों की जिद पर ग्रैनी उन्हें स्टोरी सुनाना शुरू करती है, जिसका नाम द इन्वेंशन ऑफ़ जुरोनिकस जंगल है। बच्चे ग्रैनी के हाथ में ये बुक देखकर बहुत खुश होते हैं, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरी ग्रैनी उन्हें पहली बार सुनाने वाली थी। ग्रैनी उन्हें बताती है कि वो पहली बार ये स्टोरी किसी को सुनाने वाली है। वो कहानी का आगाज़ करते हुए बताती हैं कि सालों पहले एक जगह एक अजीम इन्वेंटर रहता था, जिसका नाम जैंगल था। जैंगल एक साइंटिस्ट और toy maker है, जो कि जंगल एंड थिंग्स नामी शॉप का मालिक है। उसका दिमाग इन्वेंशन करने से कभी नहीं थकता था। बच्चों के लिए उसकी शॉप सबसे ज़्यादा पसंदीदा जगह थी। वहाँ के सब बच्चे सारा दिन उसकी शॉप पे निकाल सकते थे, क्योंकि वहाँ उन्हें बहुत मज़े मज़े के टॉयज देखने को मिलते थे। जैंगल अपने इस टैलेंट से टाउन के सब लोगों को बहुत मुतासर करता था और इन लोगों में जैंगल का स्टूडेंट गस्टेफसन भी शामिल था। गस्टेफसन अपनी एक इन्वेंशन लोगों को दिखाता है, जिसका नाम ट्वर्ली वर्ली है। इसे वो लोगों के सामने चलाता है, मगर वो थोड़ा सा उड़ के गिर जाता है। ये देख लोग उसका मज़ाक उड़ाने लग जाते हैं। तभी जैंगल वहाँ पहुँच जाता है और बच्चों को टॉयज देता है। इसी दौरान जैंगल के नाम पार्सल आता है, जिसे देख के उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता, क्योंकि उसके अंदर कुछ ऐसा सामान है जिसकी मदद से जैंगल अपनी ड्रीम इन्वेंशन पूरी कर पाएगा। अगर ये इन्वेंशन पूरा हो गया तो वो अपनी और अपने खानदान की ज़िंदगी को हमेशा के लिए बदल सकता है। वो उस पार्सल को खोलता है और अपनी इन्वेंशन को पूरा करने में लग जाता है। ये कंपोनेंट उसे डॉन जुआन जैसे कमाल टॉय को ज़िंदा करने में मदद करते हैं। डॉन जुआन का टॉय हरकत में आ जाता है और उनसे बातें करने लगता है। जैंगल और उसका खानदान बहुत खुश होते हैं। जैंगल की वाइफ और बेटी उसे कहते हैं कि उन्हें जैंगल पर पूरा यकीन था, क्योंकि उसकी कोई इन्वेंशन कभी नाकाम नहीं हो सकती है। जैंगल अपनी बेटी को क्रिसमस पर मैजिकल गॉगल्स गिफ्ट करता है। इसी दौरान में गुस्टेफसन वहाँ आता है और जैंगल से रिक्वेस्ट करता है कि जैंगल उसकी बनाई हुई इन्वेंशन को थोड़ा चेक कर ले। जैंगल तो उन्हीं इन्वेंशन की वजह से हवाओं में था। इसी खुशी को सेलिब्रेट करने वो अपनी फैमिली के साथ बाहर चला जाता है। जाते जाते गुस्टेफसन को डॉन जुआन का ख्याल रखने छोड़ जाता है। ये कहते हुए कि वो वापस आकर गुस्टेफसन की इन्वेंशन को भी चेक करेगा। तभी डॉन जुआन गुस्टेफसन के साथ बातें करने लगता है। डॉन गुस्टेफसन को यकीन दिलाने में लग जाता है कि वो भी बहुत ज़हीन है। साथ ही साथ उसको मैनिपुलेट करते हुए उकसाता है कि वो जैंगल की इन्वेंशंस की बुक उठा के अपने पास रख ले। गुस्टेफसन ऐसा करना नहीं चाहता क्योंकि उसे ये चोरी लगती है और वो अपने बॉस के साथ लॉयल भी है। पर डॉन उसे कहने लगता है कि इस बुक की मदद से वो भी एक कमाल साइंटिस्ट बन सकता है।
जिसके बाद वो दोनों मिलके अपनी टॉयज की एक एम्पायर बना के वर्ल्ड को रूल कर सकते हैं। अब हुकूमत करना या पावर रखना किसको नहीं पसंद है, इसलिए गुस्टेफसन डॉन की बातों में आके बुक उठा लेता है, जिसके बाद वो दोनों शॉप से निकल के चले जाते हैं। जैंगल वापस आता है। दिल का बहुत अच्छा होने की वजह से वो गुस्टेफसन के लिए भी खाना लाता है, लेकिन उसे तो वो वहाँ नजर ही नहीं आता। वो डॉन और अपनी किताब को वहाँ ना पाके बहुत परेशान हो जाता है और इसी परेशानी के आलम में गुस्टेफसन को बाहर तलाश करने निकल जाता है, मगर गुस्टेफसन उसे कहीं नहीं मिलता। सीन्स वापस बच्चों और ग्रैनी पे शिफ्ट होते हैं, जहां बच्चे ग्रैनी से पूछते हैं कि क्या फिर गुस्टेफसन वापस आता है। ग्रैनी बच्चों को बताती है कि नहीं, जैंगल कांस्टेबल तक को गुस्टेफसन की चोरी के बारे में बताता है, बट कोई उस पे यकीन नहीं करता क्योंकि जैंगल के पास कोई प्रूफ नहीं था। जैंगल के बुक जाने के बाद सब खराब होना शुरू हो गया। वो कोई भी इन्वेंशन बुक के बगैर सही से नहीं कर पा रहा था। इसकी वजह से उसके काम में बहुत असर हुआ और उसे पहले की तरह काम मिलना बंद हो गया। बिल्स बढ़ते जा रहे थे पर उसके पास पैसे नहीं थे। फिर भी जैंगल ने हार ना मानी, लेकिन अब चीजें उसके हाथ से निकलती जा रही थी। Jangles and things financial hardship का शिकार होती जा रही थी। इसी दौरान जैंगल की बीवी मर जाती है। जेसिका अपनी माँ की कमी को पूरा करने की कोशिश करती है, मगर जैंगल उसे एहसास दिलाते हैं कि वो सब कुछ खो चुका है। जेसिका जैंगल से दूर चली जाती है और Jangles and things toy shop बंद हो जाती है। जैंगल जो कि कभी अजीम इन्वेंटर था, अब कोई भी न्यू चीज इन्वेंट नहीं करता। तीस साल बाद अब उसकी दुकान एक पॉन शॉप बन चुकी है। इसी दौरान पोस्ट वुमन मिस जॉन्स्टन उसके पास हमदर्दी करने आती हैं, जो जैंगल को दोबारा से अपने खोए हुए मकाम हासिल करने का कहती हैं। इसके बाद जैंगल के पास बैंकर मिस्टर डिलैक्रोक्स आते हैं, जो जैंगल को बताते हैं कि उसने अभी तक अपने बिल्स बैंक को पे नहीं किए हैं। वो उसके सामने टू ऑप्शंस रखते हैं, जैंगल को क्रिसमस तक बैंक को अपनी एक न्यू इन्वेंशन दिखानी होगी या उसे बैंक के सब लोन्स पूरे करने होंगे, वरना बैंक शॉप बंद कर देगी। जैंगल बैंकर को समझाने की ट्राई भी करता है कि वो अब इन्वेंशंस नहीं कर सकता, लेकिन ऐसी इमोशनल बातों से बैंक वाले पैसे तो माफ करने से रहे, इसलिए जैंगल के पास अब बस क्रिसमस तक का टाइम है। इसलिए जैंगल वापस कुछ इन्वेंट करने के लिए अपना बॉक्स खोलता है। ग्रैनी बच्चों को बताती है कि उस इन्वेंशन के साथ साथ जैंगल की अपनी जिंदगी से भी बहुत कुछ मिसिंग था, जैसे कि उसकी बेटी जेसिका, जिसे वो बहुत बार लेटर लिख के माफी मांगने की ट्राई करता है, पर उसके पास अल्फाज खत्म हो जाते और वो लिख नहीं पाता था। लेकिन उसका दिल आज भी अपनी बेटी के लिए बहुत तड़पता था। दूसरी तरफ जेसिका रोज अपने फादर के लेटर का इंतजार करती रहती थी।
जेसिका अब खुद एक जर्नी नामी लड़की की माँ बन चुकी है। जर्नी एक इंटेलिजेंट लड़की है जो मैजिकल ट्रिक्स भी जानती है। जेसिका हमेशा अपनी बेटी से कहती है कि एक ना एक दिन हम जंगल एंड थिंग्स जरूर जाएंगी, लेकिन तब जब हमें कोई बुलाएगा। आखिरकार एक दिन जेसिका को जैंगल का खत मिलता है, जिसे पढ़कर जेसिका खुश हो जाती है। जेसिका अपनी बेटी को जैंगल के पास भेजती है और उसे ताकीद करती है कि वो क्रिसमस तक उनके साथ रहे, चाहे उसके ग्रैंडफादर उसके साथ कैसा भी बिहेव करें। जर्नी जैंगल के पास पहुंच जाती है और उसे जेसिका का खत दिखाती है, जिसमें लिखा होता है कि मैं अपनी बेटी जर्नी को आपके पास भेज रही हूँ, वो बहुत अच्छी और वेल मैनर्ड बच्ची है, मैं उसे क्रिसमस की सुबह वापस लेने आ जाऊंगी। जैंगल जर्नी के खत पे यकीन नहीं करता है और जर्नी को घर नहीं आने देता, मगर जर्नी फिर भी घर के अंदर आ जाती है और उसे जेसिका की तस्वीर दिखाती है, जिसमें जेसिका ने वही मैजिकल गॉगल्स पहने होते हैं जो उसे जैंगल ने गिफ्ट किए थे। ये देखकर जैंगल जर्नी को अपने साथ रहने की इजाजत दे देता है, पर जैंगल उसे कुछ पेपर्स पे साइन करवाता है जिसमें लिखा होता है कि वो यहाँ किसी भी चीज को खराब नहीं करेगी। जब जर्नी साइन करने लगती है तो कहती है कि पेन चल नहीं रहा। जैंगल उसे कहता है कि वो साइन मुकम्मल करे और फिर पेपर को खास इन्वेंशन के नीचे लेके जाता है। उसके नीचे ले जाते ही साइन नजर आने लग जाती है। सीन्स गुस्टाफसन पे शिफ्ट होते हैं, जो एक फेमस टॉय टाइकून बन चुका है और जैंगल की चुराई हुई किताब की तमाम इन्वेंशंस ट्राई कर चुका है। अब उसके पास कुछ न्यू ट्राई करने को नहीं बचा है जो करके वो लोगों को अट्रैक्ट कर सके। डीगो गुस्टाफसन को जंगल की न्यू इन्वेंशन चुराने के लिए उकसाता है, जबकि गुस्टाफसन कहता है कि वो उसकी तमाम इन्वेंशंस को इस्तेमाल कर चुका है और वो सब बस इसी किताब में थी, अब उसके पास और कुछ नहीं। डीगो से कहता है कि एक अजीम इन्वेंटर हमेशा अजीम ही होता है और उसके पास कुछ न कुछ जरूर बचा होता होगा जिसको वो दोबारा यूज कर सके। जैंगल उन दिनों अपने न्यू टॉय द बडी 3000 पर काम कर रहा था, जो कि जर्नी डिस्कवर कर लेती है। एक रात जब वो जैंगल की वर्कशॉप में जाती है, वहाँ वो उसके शागिर्द एडिसन को पाती है। एडिसन जर्नी को कोई भी चीज पकड़ने से मना करता है, जबकि जर्नी एडिसन को कहती है कि वो किसी भी चीज को हाथ लगा सकती है। तभी उनकी नजर द बडी 3000 पर पड़ती है, जिसको देख के एडिसन कहता है कि जैंगल ने आज तक उसे इसके बारे में नहीं बताया। जर्नी कहती है कि जब ये काम करना शुरू कर देगा तो कमाल होगा। एडिसन कहता है कि ऐसा सिर्फ प्रोफेसर ही कर सकते हैं, लेकिन जर्नी पास पड़े पुर्जे को टॉय के अंदर फिक्स करती है और वो काम करना शुरू कर देता है। वो टॉय उन्हें बताता है कि वो द बडी 3000 है। बडी एडिसन और जर्नी को लेके उड़ना शुरू कर देता है। इतनी देर में जैंगल वहाँ आ जाता है और ये सब देख गुस्सा हो जाता है। जर्नी जैंगल को बताती है कि बडी अभी उड़ रहा था, मगर जैंगल यकीन नहीं करता। वो कहता है कि ये नामुमकिन है। फिर मजीद कुछ सुने बगैर उन्हें डांट के वहाँ से भेज देता है। जर्नी घर के सामने बैठी होती है तो अचानक गुस्टेफसन आके उसे अपने बारे में बताता है और कहता है कि तुम यकीनन जैंगल की नवासी हो। दोनों बातें करने लगते हैं। अगली सुबह जर्नी और जैंगल आपस में खेलने लगते हैं। दोनों बहुत इंजॉय करते हैं। पीछे एडिसन शॉप पर अकेला होता है। गुस्टेफसन इस बात का फ़ायदा उठा के एडिसन को बांधकर बडी थ्री थाउज़ेंड चुरा के ले जाता है। जर्नी वहाँ आती है तो एडिसन उसे बताता है कि गुस्टेफसन ने बडी को चुरा लिया है। जर्नी और एडिसन पोस्ट वुमेन की गाड़ी में छुप जाते हैं और जैंगल एंड थिंग्स को बचाने निकल पड़ते हैं, क्योंकि उस इन्वेंशन के बगैर तो शॉप बंद हो जाएगी। दोनों गुस्टेफसन की फैक्ट्री पहुँच जाते हैं, जहां गुस्टेफसन बडी थ्री थाउज़ेंड का मैजिक लोगों को दिखाने के लिए तैयार होता है। डीगो गुस्टेफसन को समझाने की ट्राई करता है कि वो पहले एक बार उसे टेस्ट कर ले, पर गुस्टेफसन उसकी कोई बात नहीं सुनता। जब वो उसे लोगों के सामने मैजिक करने के लिए लेके जाता है तो टॉय नहीं चलता। जर्नी और एडिसन छुप के ये सब देख रहे होते हैं। जब गुस्टेफसन का मैजिक काम नहीं करता और लोग आहिस्ता आहिस्ता जाना शुरू हो जाते हैं तो गुस्टेफसन अपने सर्वेंट से कहता है कि वो बडी थ्री थाउज़ेंड को फैक्ट्री में छोड़ दें। गुस्टेफसन के सर्वेंट बडी को लेके जा रहे होते हैं तो जर्नी उनको चकमा दे देती है और एडिसन बडी को लेके भाग निकलता है। जर्नी भी वहाँ से भाग के एक कमरे में जा छुपती है। डीगो गुस्टेफसन से कहता है कि तुमने अपनी पिछली नाकामियों से कुछ नहीं सीखा। इसी दौरान उसके सर्वेंट्स आकर उसे बताते हैं कि दो बच्चे बडी को चुरा के ले जा रहे हैं। गुस्टेफसन उन्हें कहता है कि उन्हें ले जाने दो, वो वैसे भी मेरे किसी काम का नहीं है। डीगो से कहता है कि वो काम की चीज़ है, उसे ऐसे मत जाने दो। गुस्टेफसन गार्ड्स को बच्चों का पीछा करने का कहता है। इसी दौरान जैंगल भी बच्चों को बचाने गुस्टेफसन की फैक्ट्री पहुंच जाता है और पोस्ट वुमेन की मदद से बच्चों को फैक्ट्री से निकालने में कामयाब हो जाते हैं। जर्नी जब घर आकर बडी थ्री थाउज़ेंड को खोलती है तो वो टूट चुका था। वो जैंगल से पूछती है कि वो इसे दोबारा फिक्स कर सकता है। जैंगल जर्नी से कहता है कि वो इसे ठीक कर देगा। दूसरी तरफ़ जैसिका अपनी बेटी को लेने पहुंच जाती है और अपने बाप से शिकवा करती है कि आपने पलट कर मेरी खबर न ली। जैंगल जैसिका को वो तमाम खत दिखाता है जिसे उसने जैसिका के नाम लिखा, लेकिन भेजने की हिम्मत ना हुई। फिर जैसिका और जैंगल द बडी थ्री थाउज़ेंड को फिक्स करते हैं। जर्नी अपनी माँ को वहाँ देखकर बहुत खुश होती है। वो सब मिलकर बडी पे काम करना शुरू कर देते हैं। अभी वो तीनों ये खुशी मना ही रहे होते हैं कि गुस्टेफसन पुलिस को लेकर आ जाता है। वो पुलिस को जैंगल की उसकी इन्वेंशन चुराने के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार करने को कहता है। उसके साथ डिएगो भी था।
जैंगल पुलिस को कहता है कि ये इसकी इन्वेंशन है, बट गुस्टेफसन फॉर्मूला पेपर निकालता है और दिखाता है कि ये मेरी इन्वेंशन है। जर्नी उस पेपर को पकड़ लेती है और उसे जैंगल की इन्वेंशन मशीन के नीचे लेके जाती है। ऐसा करने से उन पर जैंगल के साइन नजर आ जाते हैं। इस तरह गुस्टेफसन का राज खुल जाता है। पुलिस को यकीन हो जाता है कि गुस्टेफसन झूठ बोल रहा है और डिएगो भी गुस्टेफसन के साथ छोड़कर जंगल की तरफ हो जाता है। जंगल डिएगो को पकड़ता है और उसको अनइंस्टॉल करके कहता है कि तुम्हारा सिस्टम दोबारा ठीक होगा। पुलिस गुस्टेफसन को लेके जाती है। द बडी 3000 उड़ना स्टार्ट कर देता है और उसके साथ जैंगल भी। जैंगल एंड द थिंग्स फिर से मशहूर हो जाती है। लास्ट सीन्स में ग्रैनी कहानी खत्म कर देती है और बच्चों को अपने बालों की तरफ इशारा करके दिखाती है कि वो ही जर्नी है। बच्चे ये देख के हैरान हो जाते हैं और वो उन्हें जैंगल की फैक्ट्री का विजिट करवाने ले जाती हैं। यही मूवी एंड हो जाती है।